In some situation even though the liquid is conducting the bulb may not glow. कभी कभी ऐसी सिचुएशंस भी आ जाती हैं कि लिक्विड जो है वो आपका गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, मीन्स वो कंडक्टिंग है, बट फिर भी बल्ब ग्लो नहीं करता। It may have happened in activity 14.2। What be the reason? इस एक्टिविटी में ऐसा भी हो सकता है जब आप इस एक्टिविटी को कर रहे हैं और जब आपने लेमन जूस लिया है या फिर आपने विनेगर लिया है, ठीक है, और वो गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, ये आपको पता है, बट जो आपका बल्ब है वो ग्लो नहीं किया। क्या रीजन हो सकते हैं उसके? Do you remember why the bulb glow when the electric current pass through it? क्या आप इस बात को जानते हैं कि जब बल्ब ग्लो करता है, जब उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास होती है तो बल्ब ग्लो क्यों करता है? ऐसा क्या होता है कि बल्ब ग्लो करने लगता है? Due to the heating effect of current, क्योंकि उसमें क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट का हीटिंग इफेक्ट होता है, जिससे फिलामेंट हीट हो जाता है बल्ब का और वो ग्लो करने लगता है। ठीक है, हाई टेम्परेचर मिलता है आपके फिलामेंट को, तब वो बल्ब ग्लो करने लगता है। However if the current through a circuit is too weak, जब बल्ब में से इलेक्ट्रिक करंट पास हो रही है, सर्किट में से पास हो रही है और इलेक्ट्रिक करंट जो है वो बहुत वीक है, ठीक है, बहुत लाइट है, जिससे फिलामेंट को उतनी हीट नहीं मिल पाती जितनी उसे मिलनी चाहिए sufficiently and it does not glow. मतलब जब उसे हीटिंग इफेक्ट उतनी नहीं मिलेगा, हीटिंग उसे उतना नहीं मिलेगा, अगर वो हॉट नहीं हो पाएगा, रेड हॉट नहीं हो पाएगा आपका फिलामेंट, तो आपका बल्ब ग्लो नहीं करेगा। आपने देखा भी होगा कभी-कभी आपके घर में जब वोल्टेज डिम आते हैं, है ना, वोल्टेज क्यों आते हैं डिम? क्योंकि इलेक्ट्रिक करंट उतनी रेजिस्टेंसी में, उतनी एम्पायर में नहीं फ्लो हो पाती है सर्किट में से जितनी एक बल्ब को ग्लो करने के लिए चाहिए। ठीक है, तब आप कहते हैं कि हमारा जो वोल्टेज है वो डिम आ रहा है, हमारा बल्ब ग्लो नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा होता? तब आपका फिलामेंट जो है वो उतना रेड हॉट नहीं हो पाता है जितना उसे ग्लो करने के लिए चाहिए। And why is the current in the circuit weak? अब सर्किट में इलेक्ट्रिक करंट वीक क्यों है? Well, though a material may conduct electricity, it may not conduct it is easily as a metal, है ना। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो आपने लिक्विड का जो मटेरियल लिया है, ठीक है, वो उतनी इलेक्ट्रिक करंट पास नहीं कर पाता जितनी एक मेटल में कर पाता है। As a result, the circuit of the tester may be complete and yet the current through it may be too weak to make the bulb glow. और उसका रिजल्ट क्या होता है? सर्किट कंप्लीट है आपके टेस्टर का, बट इलेक्ट्रिक करंट उतनी वीक है कि वो आपके बल्ब को ग्लो नहीं करा पा रही है। तो इसका मीन्स ये नहीं है कि आपका जो लिक्विड है वो गुड कंडक्टर नहीं है इलेक्ट्रिसिटी का, ठीक है। इसको टेस्ट करने के लिए हम क्या बनाते हैं, जो वीक करंट को भी डिटेक्ट कर सके एक दूसरा टेस्टर हम बनाते हैं। We can use another effect of an electric current to make another kind of tester. Electric current के दूसरे इफेक्ट को टेस्ट करने के लिए तो हम क्या करेंगे, दूसरे एक दूसरी तरह का टेस्टर हम बनाते हैं। Do you recall that the electric current produces a magnetic effect? जब हीटिंग इफेक्ट हमारा उतना नहीं हो पा रहा है तब हम उसका करंट का मैग्नेटिक इफेक्ट देखेंगे, ठीक है। आपने पढ़ा है ना कि ELECTRIC CURRENT जो है वो मैग्नेटिक इफेक्ट भी प्रोड्यूस करती है। What happen to the compass of needle kept nearby when current flow in the wire? जब आप जिस वायर में करंट फ्लो हो रहा है और उसके पास आप कंपास निडल लेके जाते हैं, हम्म, तब क्या होता है? Even if the current is small, the deflection of the magnetic needle can be seen. तब आप उसमें क्या सकते हैं, करंट अगर स्मॉल भी है, करंट अगर वीक भी है, ELECTRIC CURRENT अगर वीक भी है, तब भी आपको मैग्नेटिक निडल में डिफ्लेक्शन शो होगा, जिससे आप ये बता पाएँगे कि भाई इस लिक्विड में ELECTRIC CURRENT तो पास हो रही है, बट उसका हीटिंग इफेक्ट हमें नहीं दिख रहा, बट मैग्नेटिक इफेक्ट हमें उसका दिख रहा है। Can we make the tester using the magnetic effect of current? तब हम उसमें क्या करते हैं, ELECTRIC CURRENT का मैग्नेटिक टेस्टर बना लेते हैं। मैग्नेटिक इफेक्ट दिखाने के लिए हम मैग्नेटिक टेस्टर बना लेते हैं। अब हम वो किसमें सीखेंगे, अपनी नेक्स्ट एक्टिविटी में 14.3 में।